दोस्तों, student life में दुख, दर्द और तकलीब यह एक आम बात होती है और कोई भी student या इनसान दुखी तभी होता है जब उसे इन चीजों से लड़ना नहीं आता है प्रोब्लम को साल्व करने कोशिस नहीं करते तो दोस्तों, आज मैं आपको एक सची कहानी सुनाओंगा जिसको सुनने के बाद आप भी प्रोब्लम को साल्व कर बुलंदियों को छूश सकते हैं अपने लच्च को, अपने गोल को प्राप्त कर सकते हैं तो दोस्तों, यह कहानी एक बाज की है जिसमें वहाँ अपनी नई जिन्दगी को पाने के लिए क्या क्या करता है, कितनी दिक्कतों को सामना करना पड़ता है उसे जिसको जनने के बाद आपकी दिक्कते बहुत ही छोटी लगे तो दोस्तों, जब आज 40 साल का हो चुका होता है तो उसके पंक इतने भारी हो चुके होते हैं कि उसको उनने में बहुत ही तकलीफ होता है और उसकी चोज भी इतनी मुर्ज चुकी होती है तूट चुकी होती है कि उसको शिकार को खाने में, निगलने में बहुत ही दिक्कत होता है और बाच के जो पन्जे होते हैं वो भी किसी कांके नहीं रहते तब उसके पास सिफ तीन आप्सन बचते हैं या तो वह अपनी जिन्दगी को त्याग दें अर्थार मर जाए दूसरा यहां कि वह गित की तरह छोड़े हुए भोजन पर निर्भर हो जाए और तीसरा आकास की गुलंदियों को चीर कर उड़ने का और जो उसके उड़ने का प्रोसेस होता है वहां हमारे दर्द से कई गुना ज्यादा दर्दनाक होता है तो दोस्तों अपनी नई जिन्दगी को पाने के लिए बाच खुद अपने पास की सबसे उची चोटी पर जाता है वहां पे एक शटान पर अपनी चोट को मार मार के तोड़ देता है और इस समय वहां खुद से बिलकुल लगपत हो जाता है और फिर ओ उसी डर्द के साथ नई चोट के उगने का इंतजार करता है उसके बाद अपनी नई चोट से अपने पंजों को काट देता है और फिर से ओ खुद से लगपत हो जाते हैं फिर से ओ नई पंजों के उगने का इंतजार करता है अभी भी उसकी प्रोबलम खत्म नहीं हुए दो एक बार फिर से जब नई पंजे निकल आते हैं तो वह अपनी शरीर के सारे पंख को एक एक करके निकाल देता है और फिर से ओ अखुन से पूरी तर यानि कि पूरे 5 महीने तक उसे बहुत बड़े दर्द से गुजरना पड़ता है तब जाके उसे एक नई जिंदगी मिलती है और फिर से वो आकास की बुलंदियों में उड़ने लगता है तो दोस्तों इसी प्रकार आप भी दुख, दर्द और तकलीपों से लड़कर अपने स अपने कुस् छाकार कर सकते हों अपने गोल को पूरा कर सकते हों क्यों कि जितना बूरा टाइम होता है इपनी आपनी ऐसी मिलता है और यस से मनधूत और श्ट्रांग करते है तो दोस्तों जाते-जाते अगर इस वीडियो से आपको कुस सीखनों को मिलाों तो लाइक करके ज़रूर बता दे और डेली मोटिवेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैक्यों दोस्तों